चारा घोटाले के आरोप में सजा काट रहे लालू प्रसाद यादव को उनकी तबीयत खराब होने के बाद से इलाज के लिए रांची के रिम्स हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। उसके बाद लालू प्रसाद को रिम्स के निदेशक के बंगले को स्पेशल वार्ड में तब्दील करके रखा गया है। इस पर बीजेपी का कहना है कि हाईकोर्ट के आदेश के मुताबिक रिम्स निदेशक बंगले को जेल वार्ड माना जाना चाहिए। वहीं इस मामले में बीजेपी लगातार आरोप लगा रही है कि रिम्स के निदेशक बंगला जेल में तब्दील किया गया है और वहां पर जेल मैनुअल का लगातार उल्लंघन हो रहा है। रिम्स का निदेशक बंगला राजद का प्रधान चुनावी कार्यालय बन चुका है, क्योंकि BIHAR से टिकट मांगने के लिए लगातार उम्मीदवार रिम्स पहुंच रहे हैं।
ने 24 अगस्त 2018 को लालू प्रसाद जी को जो इलाज की सुविधा दी थी, 24 अगस्त 2018 को हाईकोर्ट ने इलाज की सुविधा देते हुए कहा था कि उनका इलाज रांची के रिम्स में कस्टडी में होगा, यानी हिरासत में होगा। और जब भी एक सजायाफ्ता मुजरिम के लिए हिरासत शब्द का प्रयोग होता है तो उसका अर्थ होता है कि वो जेल के कस्टडी में होगा। तो जेल एडमिनिस्ट्रेशन अगर ये कह रहा है कि वो जेल की कस्टडी में नहीं है तो ये पूर्णतः गलत बयानी कर रहा है। देखिए, इसके अतिरिक्त प्रिजन एक्ट 1894 का सेक्शन 3 का सबसेक्शन 1 ये स्पष्ट रूप से कहता है कि अगर कोई सजायाफ्ता मुजरिम अल्पकाल के लिए किसी दूसरे जगह में है जो जेल नहीं भी है तो भी उसे जेल माना जाएगा। तो मुझे लगता है जेल आईजी साहब को जानकारी लेकर ऐसे बयान देना चाहिए। तीसरा चीज़ जो है कि रिम्स में वो फिलहाल जेल मैनुअल के जितने प्रावधान हैं लालू प्रसाद पर लागू होंगे, लेकिन ये कहकर सरकार के इशारे पे जो अधिकारी हैं ये गलत बयानी कर रहे हैं और लालू प्रसाद को छूट दी जा रही है कि वो जो अपना राजनीतिक एजेंडा है, जो नियम कानून है, उसे धत्ता बताकर अपने चुनाव अभियान का संचालन के लिए।
बीजेपी के बयान के बाद राजद का कहना है कि अब भाजपा के पास कहने को कुछ नहीं बचा है। वे इतने डर गए हैं कि उन्हें बुरे सपने आ रहे हैं और लालू जी का नाम लेकर अपनी टीआरपी बटोरने में लगे हैं। लालू जी का नाम लें लेकिन गलत बात ना कहें।
मैं जानती हूँ कि भाजपा वालों के पास अब बोलने का कुछ नहीं बचा है और लालू जी का नाम लेने से ही लोग उनकी बात सुनेंगे, टीआरपी भी बढ़ेगा। तो शौक से लीजिए नाम, मैं मना नहीं कर रही, पर गलत बात ना बोलें। क्या आपको कानून पे भरोसा नहीं रहा अब?
एक जो बात है कि जब लोग डर जाते हैं तो रात में उन्हें बुरे सपने आते हैं। भाजपा की हालत ये है कि वो इतने डर गए हैं कि उन्हें जगे हुए में भी सपने आ रहे हैं। तो बुरे सपने ना देखें, डरिए मत। और मैं मीडिया बंधु से ये बात कहना चाहूँगी कि आप उनसे ये प्रश्न पूछें कि 15 साल का जब शासन रह चुका है BIHAR में आपका, तो आप विकास की बात करें ना। आपने BIHAR में क्या विकास किया है, केंद्र में क्या काम किया है, उसकी बात करें। लालू जी के नाम रटने से अब आपका नैया पार नहीं लगने वाला, चाहे आप कितना भी लालू जी का चालीसा पढ़ लें।
इधर BIHAR में BIHAR विधानसभा चुनाव की घोषणा होने के बाद BIHAR से कई नेता लगातार लालू जी से मिलने जाते रहे हैं। जेल मैनुअल का उल्लंघन होने के आरोप लगने के बाद रांची के जेल आईजी वीरेंद्र भूषण का कहना है कि रिम्स का निदेशक बंगला रिम्स की तरफ से स्पेशल वार्ड में तब्दील किया गया है, इसे जेल वार्ड नहीं बनाया गया है। यह पूरी तरह अस्पताल पर निर्भर करता है कि जरूरत के हिसाब से किस वार्ड में इलाज करे। जब किसी को जेल से इलाज करने के लिए बाहर ले जाया जाता है तो उसकी पूरी कस्टडी अस्पताल और लोकल पुलिस के पास होती है।
वार्ड में माननीय लालू प्रसाद जी रह रहे हैं, वो एक ये रिम्स का एक विंग है, स्पेशल वार्ड वो डिक्लेयर किया गया है। जेल में नहीं, जेल में कभी तब्दील नहीं किया गया कैली बंगला को। कैली बंगला जो है वो रिम्स ने अपने स्पेशल वार्ड में उसको डिक्लेयर किया है।